स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel Study Tips में। आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल रख रहे होंगे। और दोस्तों एक नई जानकारी निकल कर आ रही है जिस पर हम चर्चा करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि क्या कुछ नया चल रहा है। आप जैसा कि देख रहे होंगे सिंगापुर का new strain virus, COVID-19 virus का न्यू स्ट्रेन। तो जो ये, ये जो सिंगापुर न्यू स्ट्रेन वायरस है दोस्तों, ये बच्चों के लिए बेहद ही खतरनाक है। अभी तक आप लोगों ने देखा होगा कि जो, जो कोविड के जो भी वायरस, जो वेरिएंट्स हो रहे हैं, जो म्यूटेशन हो रहे हैं, उनमें वो क्या हो रहा है, डे बाय डे वो अपना विकराल रूप धारण कर रहे हैं दोस्तों। और हम लोगों ने देखा था कि ये एजेड लोगों को ज़्यादा अफेक्ट कर रहे हैं, बड़े बूढ़ों को अफेक्ट कर रहे हैं। लेकिन ये जो सिंगापुर में जो नया स्ट्रेन पाया गया है दोस्तों, जो हमारे Delhi के से CM ARVIND KEJRIWAL हैं, उन्होंने कल ही अपने ट्विटर अकाउंट से केंद्र सरकार से अपील किया है कि ये जो नया सिंगापुर वाला वायरस है ये बच्चों के लिए बेहद ही खतरनाक है। तो जितनी भी, जितनी भी सिंगापुर से आने वाली फ्लाइट्स है उसको इमीडिएटली कैंसिल कर दिया जाए। और जो नया, अ, जो स्ट्रेन है वो बहुत ही डेंजरस है स-, बच्चों के लिए। ये हमारे सी-, Delhi के CM ARVIND KEJRIWAL ने कल, अ, अपने ट्विटर अकाउंट से केंद्र सरकार से अपील किया है। और एक और अपील किया है कि जो बच्चों के टीकाकरण पर जोर देने का अपील किया है उन्होंने। तो ये क्या है सिंगापुर वायरस और ये किस तरह का वायरस है, चलिए हम लोग जानते हैं, इस पर पूरा चर्चा करते हैं। तो जो सिंगापुर गवर्नमेंट है दोस्तों, सिंगापुर गवर्नमेंट ने कहा है कि जो इंडिया वाला वेरिएंट है, जो अभी ह-, सिंगापुर गवर्नमेंट ने कहा है कि जो इंडिया वाला वेरिएंट है, जो इंडिया में अभी वेरिएंट, जो डबल वेरिएंट पाया गया था, जिसको कि नाम दिया गया था B one six one seven, seven वाला वेरिएंट, ये वाला वेरिएंट क्या हो रहा है कि सिंगापुर में बहुत तेजी से फैल रहा है। वही वेरिएंट सिंगापुर में बहुत तेजी से फैल रहा है, जो कि बच्चों के लिए बेहद ही घातक साबित हो रही है। तो वही Arvind Kejriwal ने बताया है, इन इसे सिंगापुर वायरस बताया है और अपने ट्विटर अकाउंट के माध्यम से सरकार को आगाह किया है। तो जो सिंगापुर में है दोस्तों, जितनी भी स्कूल्स को जो है बच्चों के लिए, उसको इमीडिएटली बंद कर दिया गया है और वहां पर बच्चों के टीकाकरण पर जोर देने का कोशिश किया जा रहा है दोस्तों। तो ये जो वेरिएंट्स होते हैं, जो COVID-19, जो को-, कोरोना वायरस के जो वेरिएंट्स होते हैं, जो म्यूटेशन होते हैं, उसमें जो सिंपली जो म्यूटेशन अगर कहा जाए, ठीक है, तो म्यूटेशन क्या होता है कि ये क्या होता है, जो ह्यूमन बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में जाकर अपने नंबर्स को मल्टीप्लाई करके बहुत ज़्यादा अमाउंट में बन जाना। लेकिन जब ऐसा देखा जा रहा है कि ये जब किसी के बॉडी में जाता है तो अपने जेनेटिक कोड में चेंज कर लेता है और क्या होता है कि और ज़्यादा विकराल रूप धारण करके बाहर आता है और वो उसका वो अलग-अलग वेरिएंट होता है दोस्तों। तो जो अभी इंडिया में जो पाया गया है, जो रिसेंटली अभी फरवरी में इंडिया में आया था एक नया variant B one six one seven, वो क्या था, double variant, double variant corona virus था। और ये किस किस वायरस का, किस किस वायरस के द्वारा म्यूटेंट हुआ था, तो हम लोग आगे उसका चर्चा करेंगे। ये हमारा दिख रहा है आपको कि ये जो कोविड का ये कोरोना वायरस है, कोरोना वायरस का ये स्पाइक्स है, जिसे स्पाइक्स प्रोटीन कहते हैं।
इसके द्वारा ये क्या करता है, ये ह्यूमन बॉडी के सेल्स में इन्फेक्ट करता है, ये ह्यूमन बॉडी के सेल्स को इन्फेक्ट करता है और उसमें इंटर करता है। फिर ये ह्यूमन बॉडी में जाकर अपने नंबर्स को मल्टीप्लाई करके म्यूटेंट होकर वो और ज़्यादा कुछ नया वेरिएंट का रूप धारण कर लेते हैं दोस्तों। तो चलते हैं आगे, देखते हैं कि क्या कुछ नया हो रहा है। ये आपको दिख रहा होगा कि किस तरह से ये म्यूटेशन करते हैं और इन्फेक्शन किस तरह से करते हैं। तो जो इंडिया में जो नया म्यूटेशन देखा गया है दोस्तों, जिसे कि B one six one seven variant कहा गया है, ये वेरिएटन, वेरिएंट जो है दो म्यूटेशन का मिश्रण है। पहला E four eight four Q, L four five two R. ये जो E four eight four Q है दोस्तों, ये ब्रिटिश और साउथ अफ्रीकन वेरिएंट था, और जो L four five two R है कैलिफोर्निया वेरिएंट है। इसका मतलब है कि जो अलग-अलग वेरिएंट्स हो रहे हैं वो क्या हो रहा है, किसी बॉडी में जाकर, किसी के बॉडी में जाकर कुछ नया रूप धारण करके, नए रूप में, अलग रूप में आकर कुछ नया विकराल रूप धारण करके हमारे शरीर को अफेक्ट कर रहे हैं और वो अलग-अलग जगह पर देखने को मिल रहा है। तो जहां जैसा वेरिएंट होता है उसका वो नाम दे दिया जाता है कि ये यहाँ का वेरिएंट है। तो अभी नया हाल ही में कल या परसों की बात है, जो सिंगापुर में संडे को सिंगापुर में एक बहुत ही खतरनाक वेरिएंट देखने को मिला है, जो कि सिंगापुर गवर्नमेंट ने कहा है कि ये इंडिया वाला double variant B one six one seven से इंटरलिंक्ड है दोस्तों। लेकिन जो Arvind Kejriwal जी ने कहा है कि ये सिंगापुर वेरिएंट है और इसके लिए क्या करना चाहिए यहाँ के गवर्नमेंट को, जितनी भी जो फ्लाइट सेवाएं हैं, जो एयर सर्विस है, उसको इमीडिएटली कैंसिल कर देना चाहिए। और चूंकि ये वाला वेरिएंट बच्चों के लिए, बच्चों के लिए बेहद ही खतरनाक है, तो दोस्तों अगर सोच के देखिए कि बच्चों में अगर कोविड फैलने लगा बच्चों में, तो क्या होगा कि उसको कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जो बच्चे होते हैं, जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, उनको समझाना, उनको प्रॉपर मास्क पहनवाना थोड़ा मुश्किल होता है दोस्तों बड़ों की तुलना में। तो ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक साबित होने वाला है। तो ये जो वेरिएंट है जो सिंगापुर में, ये क्या है, highly transmissible strain of COVID nineteen, जो कि सिंगापुर गवर्नमेंट ने कहा है कि ये हाईली ट्रांसमिसिबल है और ये बच्चों को ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है और इंडियन वेरिएंट से ये इंटरलिंक्ड है। तो सिंगापुर जो सिंगापुर गवर्नमेंट है, संडे को वहां पर जो ये जो particularly B one six one seven variant को जो कारण बताया है, तो कहा है कि ये जो वेरिएंट है चिल्ड्रेन को बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है और सिंगापुर वो बच्चों को वैक्सीनेट करने के लिए, बच्चों को, छोटे बच्चों को वैक्सीनेट करने के लिए प्रिपेयर कर रहा है, तैयारी कर रहा है दोस्तों। तो सिंगापुर में, सिंगापुर में अभी हाल ही में मतलब संडे को, संडे को क्या किया है कि 38 जो वहां पर 38 लोगों को केस देखा गया है, 38 locally transmitted case COVID cases देखा गया है, जो कि सबसे ज़्यादा वहां पर दर्ज किए गए कोविड केस में सबसे ज़्यादा अमाउंट में है। तो ये 38 कोविड वहां पर सबसे ज़्यादा है। तो इंडिया में तो डेली के कम से कम लाखों हजारों में केसेस हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो है 38 है, जो कि वहाँ के लिए सबसे ज़्यादा है। क्योंकि जो सिंगापुर का, जो सिंगापुर है एक बहुत छोटा सा कंट्री है। अगर देखा जाए तो ये यूपी जो है हमारा, यूपी का जितना रीजन है उसके एक जिले के बराबर भी सिंगापुर का क्या है कि जगह नहीं है, क्षेत्रफल नहीं है दोस्तों। तो इसीलिए वहां पर जो अभी नया केस देखा गया है अड़तीस, उसमें से कहा गया है कि जो अड़तीस में से सत्रह अनलिंक्ड है, मतलब लोकल, लोकल वेरिएंट नहीं है, वो अनलिंक्ड है। और उस वेरिएंट को वो बी वन सिक्स वन सेवन जो कि इंडिया वाला डबल वेरिएंट है उससे लिंक्ड करके बता रहा है कि वो वाला वेरिएंट यहां पर फैल रहा है, जो कि बच्चों के लिए बेहद ही खतरनाक है दोस्तों। जो B one six one seven strain है जो, जो कि children में मतलब अपीयर हो रहा है, तो वहां के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं ओंग ये कुंग, उसने बताया है कि, कि ये बहुत ही खतरनाक है बच्चों के लिए। आगे चलते हैं, देखते हैं कि और क्या हो रहा है कि सिंगापुर में देखा गया कि जो वहां पर जो ट्रांसमिशन हुआ, जो पॉजिटिव लोग थे उसमें से देखा गया कि एक ड्राइवर था जिसका कि टेस्ट पॉजिटिव आया था, ठीक है, एक पुलिस ऑफिसर था, एक मलेशियन नेशनल था, और इन सब में, ठीक है, जो सत्रह लोग थे जो इंटरलिंक्ड थे उनमें से दो लोग वैक्सीनेशन कर चुके थे, जो वैक्सीन का पहला डोज ले चुके थे, फिर भी उन लोगों को ये जो कोविड, जो कोविड का जो नया स्ट्रेन है, जो बी वन सिक्स वन सेवन का जो वेरिएंट का जो नया स्ट्रेन बताया जा रहा है, नया वेरिएंट बताया जा रहा है, तो वो, वो जो है वैक्सीन लेने के बाद भी उस पर उसको अफेक्ट कर रहा है। तो ये बहुत ही बड़ा चिंता का विषय है दोस्तों कि वैक्सीनेशन का डोज लेने के बाद भी अफेक्ट कर रहा है। इसका मतलब कि जो नया वेरिएंट आ रहा है वो कुछ ज़्यादा स्ट्रांग होकर हमारे सामने पेश हो रहा है, हमारे सामने आ रहा है, और वो वैक्सीनेशन को भी ब्रेक कर दे रहे हैं, ठीक है, वैक्सीनेशन को भी ब्रेक कर दे रहे हैं। यहाँ पर कुछ स्टेप्स हैं कि लोगों में पहले क्या होता है, वायरस का इस तरह से कुछ स्प्रेड होता है, फिर ये लोगों के अंदर जो ह्यूमन बॉडी है उसमें जाकर क्या करता है, अपने में कुछ जेनेटिक कोड में चेंज करता है, और वो जो जेनेटिक कोड में चेंज होता है अलग-अलग वेरिएंट के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर इंडिया में अभी बी वन सिक्स वन सेवन, वैसे ही हम लोगों ने बोला था, अभी आप अभी बताया था आपको कि वो एक यूके वाला वेरिएंट था, एक साउथ अफ्रीकन वेरिएंट था, तो अलग-अलग वेरिएंट मिलकर ये बना है इंडिया का double variant B one six one seven. तो इसके लिए वैक्सीनेशन एक बहुत ही अमाउंट में होना चाहिए दोस्तों, एक वैक्सीनेशन जो है एक बहुत ही ज़्यादा लेवल पे होना चाहिए। अच्छा, दूसरी बात कि जो इंडियन गवर्नमेंट है, जो इंडियन गवर्नमेंट है, जो, जो कि Arvind Kejriwal जी ने कहा है कि जो जितनी भी फ्लाइट सर्विसेज हैं उसको इमीडिएटली कैंसिल कर देना चाहिए। तो इंडियन गवर्नमेंट को चाहिए कि सिंगापुर से आने वाले जितनी भी फ्लाइट्स है उसको इमीडिएटली अभी फिलहाल के लिए कैंसिल कर देना चाहिए, क्योंकि सिंगापुर में जो ये नया स्ट्रेन मिला है बच्चों के लिए बेहद ही खतरनाक है दोस्तों। तो बच्चों के लिए जो बेहद ही खतरनाक है तो उसके लिए हमें आगाह होने की जरूरत है, उसके लिए हमें पहले से प्रिपेयर होने की जरूरत है। जैसा कि यहां पर जो वेरिएंट देखा गया था तो सिंगापुर गवर्नमेंट ने एग्रेसिवली तुरंत क्या किया था कि जितने भी फ्लाइट सेवाएं थे इंडिया से आने वाले उसको रद्द कर दिया था। तो हम लोग भी ये कर सकते हैं कि वहां से आने वाली फ्लाइट सेवाओं को बंद कर सकते हैं और अभी ध्यान दिया जा सकता है बच्चों पर, ठीक है दोस्तों। तो अभी इतना ही जानकारी निकल कर आ रहा है जो Arvind Kejriwal जी ने केंद्र सरकार को आगाह किया है सिंगापुर के नए स्ट्रेन के बारे में, नए वेरिएंट के बारे में। तो देखते हैं दोस्तों आगे क्या होता है, जो भी जानकारी निकल कर आएगी हम आप लोगों के सामने लेकर आएंगे। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इसे शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, लोगों के बीच इस जानकारी को बताएंगे और अपने बच्चों को सेफ रखेंगे दोस्तों। तो हम आशा करते हैं कि हम अपने बच्चों को सेफ रखने की कोशिश करेंगे, साफ रहें, स्वस्थ रहें और मास्क को पहनते रहें। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले कोई इंफॉर्मेशन के साथ आपके सामने हाजिर होंगे।